नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? तो अभी करण जौहर की जो बदतमीजी कहूं या उनकी बदसलूकी कहूं जो हद पार कर चुकी है। शायद ये मूवी आपने भी देखी होगी, मैंने भी देखी होगी, क्योंकि उस टाइम पेंडेमिक में इस तरीके की कोई चीज जो पट्टी आज हमारे आंखों से खुल रही है वो नहीं निकली थी। सबकी आंखों पर पट्टी थी कि बॉलीवुड है, मूवी है, कहाँ जाएं, पीवीआर बंद है, सिनेमा घर बंद है, तो ओटीटी प्लेटफॉर्म पे कुछ भी जो आता है देख लेते हैं। गुंजन सक्सेना जो Kargil lady, the first Kargil lady, the first women pilot 1999 की कारगिल में, जिन्होंने अपनी जाबाजी, अपनी बहादुरी से सबको दंग कर दिया था, चौंका दिया था, जिनको कि आज भी हम सल्यूट करते हैं। गुंजन सक्सेना को देखकर हर माँ का सीना चौड़ा होता है और जो गलतफहमी में ये जो पेरेंट्स थे अकॉर्डिंग टू करण जौहर, आज जो मूवी हमने देखा उसके अकॉर्डिंग जो पेरेंट्स हमेशा अपनी बेटियों को आगे बढ़ते हुए देखना चाहते हैं, ऐसी मूवी देखकर वो डरते हैं, कांपते हैं कि अपनी बेटी को डॉक्टर बना लो, अपनी बेटी को हाउसवाइफ बना दो, लेकिन IndianAirForce में मत भेजो। क्यों? क्योंकि इसका कारण आप सभी को पता होगा। गुंजन सक्सेना ने गुरुवार को एक एफिडेविट दिया है DelhiHigh कोर्ट में। जी हाँ, वही DelhiHigh कोर्ट, बिल्कुल वही DelhiHigh कोर्ट जहां पे ये चौंतीस छत्तीस प्रोड्यूसर संग सलमान खान, शाहरुख खान और आमिर खान ने खटखटाया था दरवाजा, इसलिए कि हम बॉलीवुड को अपवित्र कर रहे हैं, बॉलीवुड को गंदा कर रहे हैं, बदनाम कर रहे हैं, इनके पर्सनल निजी जिंदगी में दखलंदाजी कर रहे हैं। ये बॉलीवुड जो कि किसी भी डिपार्टमेंट को नहीं छोड़ता, यहां तक कि हमारे IndianAirForce को भी नहीं छोड़ा। आप लोगों को बता दूं, ये IndianAirForce मूवी को रिलीज होने से पहले, मूवी रिलीज हुई थी 13 अगस्त को और ये मूवी अगस्त 2020 में रिलीज हुई थी और उससे पहले आईएएफ ने सेंसर बोर्ड को एक लेटर दिया था, नोटिस दी थी कि, और ये भी बोला था कि इस मूवी को बनाने की परमिशन IndianAirForce ने नहीं दी है, इसकी इजाजत नहीं दी गई है। और उस टाइम भी बोला गया था कि इस मूवी में इस तरीके की चीजें ना दिखाया जाए। और इसका एक नोटिस का एक लेटर धर्मा प्रोडक्शन को भी भेजा गया था और इतना ही नहीं, इसका लेटर Netflix को भी भेजा गया था, लेकिन इसके लिए कोई भी एक्शन नहीं लिया गया। और अभी बीते गुरुवार को खुद गुंजन सक्सेना सामने आई हैं। मैं सल्यूट करती हूं मैम, एक बार फिर से हम आपकी बहादुरी को नमन करते हैं। पहले भी ये दुनिया नतमस्तक करती है आपकी बहादुरी को, और एक बार आपने जो फिर कदम उठाया है इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, कोटि कोटि नमन। बिल्कुल दोस्तों, आज गुंजन सक्सेना सामने आई हैं और DelhiHigh कोर्ट में जाकर उन्होंने एफिडेविट दिया है और सामने खुलकर उन्होंने अपनी बात रखी है कि जिस तरीके की चीजें दिखाई गई है इस सिनेमा में करण जौहर धर्मा प्रोडक्शन के द्वारा, वो बिल्कुल गलत है। ऐसा कभी कुछ हुआ ही नहीं। एक लेडी ऑफिसर को, एक फीमेल ऑफिसर को कई मेल ऑफिसर्स के द्वारा अपमानित होने वाली चीजें कभी भी उनके निजी जिंदगी में हुआ नहीं, जो कि फिल्मों में दिखाया गया है।
फिल्म में ये तक दिखाया गया कि गुंजन सक्सेना के पास कोई ड्रेसिंग रूम नहीं था, कोई ट्रायल रूम नहीं था, कोई चेंजिंग रूम नहीं था जहां वो अपना कपड़ा बदलती, और अपने कपड़े को बदलने के लिए उसका इंतजाम उन्होंने खुद किया। और मेल ऑफिसर्स इतने बेशर्म थे कि उन्होंने वहां से जाना हटना भी सही नहीं समझा और वहां पे उस फीमेल ऑफिसर गुंजन सक्सेना पे वो हंस रहे थे, उनका मजाक उड़ा रहे थे। उन्होंने IndianAirForce को इतना गंदा दिखाया कि IndianAirForce जो रियल लाइफ में हमारे देश के लिए हमेशा से सही और एक, एक नींव है, एक, एक पिलर है हमारे देश का, वो एक ऐसा मजबूत पिलर जिसकी वजह से मैं और आप आज चैन की नींद अपने घर पे सो रहे हैं। अगर सरहद पे भी कोई फौजी भाई को कभी कुछ हुआ है तो उसको वहां पे पहुंचने के <clears throat> पहुंचने के लिए ये रेस्क्यू टीम, ये IndianAirForce जो लड़ने जाती है वहां पे बचा कर लाती है। और कई चीजों में IndianAirForce का नाम और हाथ रहा है। कई बार ये अपने बहादुरी की वजह से शहीद भी हुए हैं, देश के लिए शहीद हुए हैं। और इस IndianAirForce को इस हद तक बदनाम किया गया है जिसमें IndianAirForce में की खुद ऑफिसर गुंजन सक्सेना ने ये बोला है कि कभी भी इस तरीके का कोई चीज हुआ ही नहीं उनके निजी जिंदगी में। कभी भी पंजे की जो लड़ाई दिखाई गई मेल ऑफिसर्स के साथ कि अगर आपको, अ, फ्लाइट विमान उड़ाना है तो आपको पंजेबाजी करनी होगी, मुकाबला करना होगा मेल ऑफिसर के साथ, फिर जाकर आप अपने आप की अपना ताकत सिद्ध कर पाएंगे। इस तरीके की चीजें कभी उनके निजी जिंदगी में नहीं हुई। हालांकि कोर्ट ने इस चीज पे यह भी बोला है कि इस मूवी को रिलीज हुए काफी टाइम हो गया है, जिनको देखना होगा ओटीटी पे ऑलरेडी देख चुके हैं। और ये बात कहीं ना कहीं सच भी है कि जिनको अपनी धारणा बनानी थी वो इस मूवी को देखकर ऑलरेडी अपनी धारणा बना चुके हैं। तो हमेशा से बॉलीवुड जो बोलता है कि हम उनको अपवित्र कर रहे हैं, बदनाम कर रहे हैं, ये बॉलीवुड हमेशा से हमारे भारत देश की हर डिपार्टमेंट की बदनामी करता है और स्पेशली उस डिपार्टमेंट को भी नहीं छोड़ा जो कि हमारे देश के लिए शहीद होते आए हैं, जो जिनकी जिंदगी का मकसद ही देश और भारत की सेवा है। आप लोगों को याद होगा इससे पहले भी EktaKapoor के द्वारा ऐसी चीजें आई थी जिसमें कि फौजियों की, जो हमारे फौजी भाई जो लोग हमारे सरहद पे हमारे लिए लड़ रहे हैं, उनकी बीवियों के लिए, उनकी पत्नियों के लिए बहुत गलत चीज दिखाया गया, जिसका मैं आपको बता भी नहीं सकती कि वो अपने पति जो सरहद पे लड़ रहे हैं वो वहां हैं और वो पीछ, पीठ पीछे गलत काम कर रही हैं। इतना ही नहीं, इससे पहले भी बॉलीवुड में बहुत सारी चीजें दिखाई गई, ऐसे ऐसे चीजें जिसको कि अगर आप देखोगे तो दंग रह जाओगे देखकर। और आप सबने देखा भी होगा इससे पहले अहिल्याबाई की जो इतनी बड़ी एक महान औरत है, जो धर्मगुरु हैं, जिन्होंने कई धर्मशालाएं बनाए, धर्मशाला बनाए अलग अलग जगह पे, उनके धर्मशाला में, उनके गर्ल्स हॉस्टल में, उनके नाम पे जो गर्ल्स हॉस्टल है वहां पे सेक्स रैकेट चलाया इस EktaKapoor ने। तो करण जौहर हो गए, EktaKapoor हो गए, ये सब इतनी गंदगी लेकर आते हैं हमारे समाज में।
और हम उसे देखते आए और एंटरटेन करते आए, हम पे ये थोपते आए। आप खुद सोचें, क्या जिस तरीके की फिल्म गुंजन सक्सेना को मूवी में दिखाया गया, रियलिटी में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन जो फिल्म में दर्शाया गया है, क्या वो देखने के बाद भारत के कोई भी माता-पिता अपनी बेटी को IndianAirForce में भेजना चाहेंगे? क्या उसमें ये नहीं दिखाया गया कि गुंजन सक्सेना की फैमिली हर दिन इनसिक्योर फील करती थी कि उनकी बेटी के साथ क्या होगा, जैसे कि वो किसी IndianAirForce में नहीं आई हो, वो किसी गंदी जगह आ गई हो। इतना गंदा मैसेज IndianAirForce का इस तरीके से छवि खराब किया गया इस मूवी में, क्यों? आखिर क्यों? इसका जवाब आखिर कौन देगा? करण जौहर, आपको शर्म नहीं आई? IndianAirForce को तो छोड़ देते, हमारे भारत की आन मान शान को भी आपने नहीं बख्शा, और ऊपर से खुलेआम बेशर्मों की तरह उल्टा हाईकोर्ट में पहुंच जाते हो और बोलते हो कि बॉलीवुड को हम बदनाम कर रहे हैं। मतलब अभी AkshayKumar की मूवी आ रही है गुटका, और अजय देवगन गुटखा का ऐड करते हैं, हर जगह थूक थूक के बताते हैं कि ये गुटखा खा खा के, पान पराग खा खा के अमीर बन गए, बिलियनियर बन गए, तरक्की पा लिया इन्होंने, और भारत को बदनाम और गंदा हम करते हैं। दोस्तों अभी फिर करण जौहर एक और बार बेवकूफ बनाने आ रहा है। अभी तक तो वो यूथ जनरेशन को खराब कर रहा था, अब हमारे आने वाले कल को भी इसने खराब करने का निर्णय कर लिया है। जी हाँ, कैसे? आप लोगों को याद होगा धर्मा प्रोडक्शन की एक बहुत ही फेमस, बहुत ही पॉपुलर मूवी है कुछ कुछ होता है, जिसका कि कुछ 20-25 साल या 50 साल कुछ कंप्लीट हुआ है, आप नो आइडिया। बहुत जश्न से ट्रेंडिंग चल रहा है, बहुत लोग मना रहे हैं कुछ कुछ होता है। लेकिन ये मूवी जहां अभी तक यूथ जनरेशन तक थी, इसी का रीमेक, एनिमेटेड रीमेक आ रहा है, कुची कुची होता है। कुची कुची होता है। Does it sound funny to you? But नहीं, ये कुची कुची होता है मेरे आपके लिए नहीं है, ये हमारे बच्चों के लिए है। स्टोरी सेम है, love story for our kids by Karan Johar. वो करण जौहर जिसने कि हमारे IndianAirForce को भी नहीं छोड़ा, बदनाम कर दिया। विचार कीजिएगा कि हमारे आने वाली जो पीढ़ी है वो भी बॉलीवुड के गिरफ्त में ना आए। उन्हें बचाने के लिए आज अपनी आंखें खोलिए। बहुत लोग इस तरीके का मैसेज करते हैं, हम देखेंगे तो क्या हुआ, तो क्या हुआ। आप लोग जिसको आपको लगता है तो क्या हुआ, उनके लिए मेरा एक सजेशन है। शायद आपके आने वाले बच्चे आपसे एक दिन यही सवाल करेंगे कि मैं ये चीज करूंगा, जो भी चीज आप मना करेंगे, और आप मना करोगे उस पर आपको यही जवाब देंगे, तो क्या हुआ।
ऐसे गंदगी गटर करण जौहर के साथ, करण जहर जो जहर फैला रहा है हमारे समाज में, इसके साथ आप, मैं और ये भारत की जनता क्या इंसाफ करेगी? इसके लिए क्या सजा होनी चाहिए? IndianAirForce को और सरकार को इसके लिए क्या कदम उठाना चाहिए? इसके लिए आप अपना सजेशन कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत की जनता। Thank you so much.